शेर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले आयोद निर्मानियों में काम करने वाले 82,000 रक्षा असनिक कर्मचारियों द्वारा देश के 41 आयोद निगमी करन करने और फिर शेहर बाजार में सुचिवद्द करने के लिए किये गए मनमाने गैर कानूनी और अन्याय कारक निर्नय के खिलाब बहुत जादा आंदोलन किये जा रहे है सरकार का नियंतरन पूर्व रक्षा मंत्रियों स्वर्गिया जोर्च फर्नांडीस प्रणव मुखर जी एक एंटोनी और स्वर्गिया मनोहर परिकरची द्वारा पूर्व में दिये गए आश्वासनों और समझोदों का उलंगन कर रक्षा कर्मियों का विश्व चुकि महसंगो द्वारा भारत के रक्षा मंत्री से लेकर प्रधान मंत्री तक बार-बार वीशलेशन के साथ निवेदन दिया गया, जिस पर सरकार द्वारा कोई भी सकारात मकविचार नहीं किया गया। इसलिए भारतिय प्रतिरक्षाम अस्दूर्संग एवं अन्य महसंगों द्वारा भारत देश के सभी 41 आयूद निर्माणियों में अनिचित कालिन हर्ताल पर जाने का नेर्ने लिया है। इसी उद्देश को लेकर 8 जून से 17 जून तक सभी 41 आयूद निर्माणियों में हर्ताल के लिए मतदान आईजित किया गया था। इस आउदी के दवरान हर्ताल के लिए मतदान में कोरुणा संक्रमन के परिस्थितियों में भी निन्यानवे प्रतिशत करमचाडयों द्वारा अनिचित कालिन हर्ताल के पक्ष में मतदान किया गया। आयुद निर्माणी के कर्वचारियों दे सरकार को आयुद निर्माणीों के निग्मी करने के फैसले के खिलाप अनि छित कालिन हर्ताल पर जाने के लिए जना देश दिया। भामसे के विधर्ब प्रदेश उपाध्यक्ष भाप्रमस के सरुरक्षक, SN वाटवे, परियावरण मंच के M.M. रंगदारे, सह सचिव, R.P. चवरे, C.E.C. सदस्य हर्षल ठोम्रे के नेतरुत्व में, आनी मसंख के अध्यक्ष, M.M. व्यास, महामंत्री सचिन डाब्रे, J.C.M. सदस्य संजेवान खड़े, सचिन थोराने, बंडुतिड के, ओपी उपाध्येव, समस्थ पदादिकारीगन और कारेकरता शामिल रहेंगे। और्डनस फेक्टिक्स का कॉर्परटरेशन करने के बारे में, सरकार के द्वारा जो निरने लिया गया गया उसका पूरा विरोध, तीनों फेडरेशनों के माध्यम से किया गया था। इसके बाद में तीनों फेडरेशनों ने मिलकर के प्रदान मंत्री और हमारे रक्षामंत्री जी को भी एक मेमरंडम दिया और इस निरने के उपर में पुनर विचार करने के लिए उनको कहा था किन्ति किसी भी तरह का सकारात्मक उत्तर हमको अभी तक प्राप्त नहीं हुआ मजबूरन जो अभी तक हमको अशुरंस पिछले जितने भी रक्षामंत्री हुए है स्वर्गिया जाज फर्नांडिस प्रणव मुकर जी साब अंटोनी साब स्वर्गिया मनोर पर्रिकर साब इनके द्वारा हमको अशुरंस दिया गया था कि और्डनास प्रेक्टिस का कारप्रडाइशन नहीं होगा किन्तो इस वक्त सरकार ने जो निरने लिया उसके विरुद में हमारे सामने आंदोलन करने के सिवाए कोई दूसरा परिया बचा नहीं इसलिए हम लोगों ने आठ तरिक से लेकर के सत्रा तरिक तक पूरे हिंदुस्तान के अंदर में हम लोगों ने स्ट्राइक बालट ढिया जिसमें पूरे 22,000 कर्मचारियों में से करिब-करिब 95-85-90% के बीच जो कर्मचारियों ने स्ट्राइक करने के पक्षम में के लोगों को हम लोग आंदोलन करते रहेंगे और सरकार को अभी भी समय है कि सरकार अपने जो निर्णा है उस निर्णाई को वापस ले इन बीस ये न्यूस के लिए वारी से सुनिल शेटि के साथ अभी शेक पाम से के रिपोर्ट